Rangrez में। तो प्लीज़ ये वीडियो पूरा जरूर देखना और ये जरूर कमेंट करके जरूर बताना जैसे ही वीडियो एंड हो कि आपकी इस मुद्दे पे क्या राय है। क्या हमारा और आपका नज़रिया बिल्कुल सेम है? जहाँ से हम शो देख रहे हैं वहीं से आपको भी दिख रहा है, या हमारे टीवी पे अलग और आपके टीवी पे अलग बिग बॉस आ रहा है? प्लीज़ कमेंट करके जरूर जवाब देना। जो भी लोग तक ये वीडियो जा रही है, जो भी देख रहे हैं, तो लास्ट में आपका कमेंट बहुत कुछ मैटर रखता है और मैं हर एक कमेंट पढ़ूंगा क्योंकि मुझे जानना है कि हमारे टेलीविज़न पे क्या बिग बॉस अलग तो नहीं चल रहा। तो यहाँ पे बिग बॉस लगातार कहते हैं कि बिग बॉस चाहते हैं, बिग बॉस चाहते हैं। तो अब मैं भी पूछना चाहता हूँ, बिग बॉस आप munawar faruqui से क्या चाहते हो? जिस हिसाब से हर वीकेंड के वार पे उन्हीं की गलतियाँ ढूंढ ढांड के पकड़ के सलमान सर के सामने एक पर्चा दे दिया जाता है और कहा जाता है पकड़िए पकड़िए इसका कान, पकड़िए इसको, जाने मत दीजिए। तो ऐसा क्यों चल रहा है? साथ के साथ क्या mannara chopra और munawar faruqui को जो जोड़ने की कोशिश पहले दिन से बिग बॉस कर रहे थे, उसमें बिग बॉस और मेकर्स नाकामयाब रहे हैं, इसलिए उनको munawar faruqui को पकड़ रहे हैं कि तू हमारी स्क्रिप्ट और तू हमारे हिसाब से नहीं चल रहा, तू mannara chopra के साथ क्यों नहीं दे रहा, इसके साथ क्यों नहीं बैठ रहा? क्या ये वो दर्द है? क्या उस दर्द के साथ साथ कहीं ये भी चीज़ें भी है कि जहाँ पे जो चीज़ें शब्बासी या बिल्कुल जिस हिसाब से एक वाहवाही mannara chopra को मिलनी चाहिए munawar faruqui की तरफ से, वो रिंकू जी और विक्की और अंकिता को मिल जाती है। ये भी दर्द है क्योंकि वीकेंड के बारे पे बोला सलमान सर ने भी कि आपके उस मुश्किल घड़ी में जब आयशा की एंट्री हुई थी वाइल्ड कार्ड की, वहाँ पे आपने सभी की तारीफ़ करी लेकिन आपने मनारा की नहीं करी, तो ये भी देखने को मिल रहा है। तो क्या जो चीज़ें जो स्टार्टिंग के दिनों में अच्छी थी, शायरी के तौर पर सलमान सर से विदाई लेके वो बिग बॉस के अंदर आते हैं, उस शायरी पे अटैक करने लगे, वो अपनी कुछ चीज़ें पास्ट की बताते उस पर अटैक करने लगे कि भैया दुख भरी कहानियाँ मत सुनाओ। और अब जो वो चल रहे घर के अंदर, उसमें ऐसे ऐसे क्लिप ढूंढ ढांड के निकाल के ये बताने की कोशिश और बैकग्राउंड म्यूजिक डालने की कोशिश कर रहे हैं बिग बॉस के आयशा और munawar faruqui एक हो गए, जबकि वो एक नहीं हुए, बैठ रहे हैं, पुराने जानते हैं। और वो इसलिए भी बैठ रहे हैं कि भाई जितना टाइम स्पेंड करेंगे जो गलतफहमी है वो जल्द से जल्द दूर हो जाएगी। उसके बाद बैकग्राउंड म्यूजिक भी बिग बॉस लगा रहे हैं पीछे से। तो प्लीज़ कमेंट करके मैं आपसे यही पूछना चाहता हूँ, क्या munawar faruqui ने mannara chopra के साथ जो चीज़ें मेकर्स चाह रहे थे वो नहीं की है, उसका खामियाजा अब हर वीकेंड के वार पे munawar faruqui को ऊपर Weekend Ka Vaar चला के मेकर्स अपनी भड़ास निकाल रहे हैं। प्लीज़ आपकी क्या है राय, प्लीज़ कमेंट करके जरूर जवाब देना। और मिलते हैं कुछ नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़। मैं आप सभी के कमेंट का वेट कर रहा हूँ, आप सभी के कमेंट का कमेंट करिए जल्दी।